मेरा पति नामर्द था, फिर ये मेरे पेट में ये बच्चा कहीं मेरे ससुर का तो नहीं। शादी एक नामर्द व्यक्ति से हो गई, लेकिन मैं उसके साथ बहुत खुश थी क्योंकि मेरा पति एक बहुत अच्छा इंसान था। उसके पास पैसे रुपए की भी कोई कमी नहीं थी। एक दिन मुझे चक्कर आया तो मेरा पति मुझे डॉक्टर के पास लेकर गया। चेकअप के बाद पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। मेरा पति नामर्द था, लेकिन शादी के दो महीने बाद मैं पेट से हो गई और यही बात मेरी ज़िंदगी के लिए सबसे बड़ी सज़ा बन गई। जब मुझे पता चला कि यह बच्चा किसका है तो मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा। मेरा नाम सिमरन है। मेरी उम्र चौंतीस साल हो चुकी थी, पर अभी तक मेरी शादी नहीं हुई थी क्योंकि मेरे माँ बाप बचपन में ही गुजर चुके थे और मेरे ऊपर दो छोटी बहनों की ज़िम्मेदारी भी थी। मैं छोटी मोटी नौकरी करके अपना और अपनी बहनों का पेट पाल रही थी। कुछ दिन बाद मैंने अपने दो बहनों की शादी करवा दी। अपनी दोनों बहनों की शादी के बाद अब मैं घर में अकेले रह गई थी। अकेलेपन की वजह से अब मुझे भी किसी की ज़रूरत थी। मुझे अपने ज़िंदगी में एक ऐसे साथी की ज़रूरत महसूस होती थी जो मेरी तन्हाई को दूर कर मेरी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे। पर मेरे घर में कोई था ही नहीं और मेरी उम्र ज़्यादा होने की वजह से मेरे लिए कोई रिश्ते भी नहीं आते थे। मेरे दिन कुछ यूँ ही गुजर रहे थे। एक दिन कुछ हुआ कि मैं एक दिन बाज़ार गई थी तो वहाँ मेरी बहुत पुरानी सहेली मिल गई। हम दोनों एक दूसरे से बहुत दिन बाद मिले थे। उसकी भी शादी हो चुकी थी और उसके बच्चे भी हो गए थे। उसने अचानक मेरी शादी के बारे में पूछा तो मैंने उसे सब कुछ बता दिया। बातों ही बातों में उसने मुझे बताया कि उसका एक उसका एक भाई है, उसकी उम्र चालीस हो चुकी है। उनकी शादी हुई थी पर उनकी पत्नी इसलिए उनको छोड़कर चली गई क्योंकि उसका भाई अपनी पत्नी को कभी औलाद का सुख नहीं दे सकता था। मेरी सहेली के घर में पैसे रुपए की कोई कमी नहीं थी, बस कमी थी तो उसके भाई में कि वह औलाद पैदा नहीं कर सकता था। अभी वह मुझसे यही सब बातें कर रही थी, मेरे मुँह से अचानक निकल गया कि तुम अपने भाई की शादी मुझसे करवा दो, मैं तुमसे वादा करती हूँ मैं तुम्हारे भाई को कभी भी छोड़कर नहीं जाऊँगी और ना ही उन्हें किसी बात के लिए ताने दूँगी। मेरी बात सुनकर मेरी दोस्त हैरान रह गई और कहा कि इतनी बड़ी सच्चाई जानते हुए भी कि मेरा भाई कभी बाप नहीं बन सकता, तब भी तुमसे शादी करने के लिए तैयार हो। मैंने उससे कहा कि इस तरह अकेले जीने से तो अच्छा है कि मैं तुम्हारे भाई का सहारा बन जाऊँ और वह मेरा सहारा। आखिर मैं कब तक अकेले रहूँगी। मेरा भी हाल ऐसा ही है कि मैं मर जाऊँ तो किसी को कानो कान भनक भी नहीं होगी। मेरी सहेली भी मेरा यह फैसला सुनकर बहुत खुश हुई क्योंकि उसके घर में भी किसी औरत की ज़रूरत थी। उसने कहा, ठीक है, मैं यह बात अपने भाई से पूछ कर बताऊंगी। वैसे तुम इस बात को पक्का समझो क्योंकि यह मेरे भैया को भी ऐसे ही साथी की ज़रूरत है। एक दो दिन गुजरने के बाद मेरी सहेली मेरे घर आई और वह बहुत खुश थी। उसने कहा, मेरे भैया इस शादी के लिए तैयार हैं। अगले कुछ दिनों में मेरी और आर्यन की शादी बड़ी धूमधाम से हुई। यहाँ के लोग यह देखकर हैरान थे कि एक अकेली लड़की का इतना अच्छा रिश्ता कैसे मिल गया। मैंने यह बात अपनी बहनों को भी नहीं बताई कि मेरा पति नामर्द है। मेरे पति का यह राज मेरे सीने में दफन होकर रह गया था। दुल्हन बनकर आर्यन के घर गई तो यह देखकर हैरान थी कि आर्यन का घर तो एक आलीशान बंगला था। मैं अपनी शादी के बहुत खुश थी क्योंकि मैं तो सपने में भी नहीं सोची थी कि इतने अच्छे घर में शादी होगी। मेरा कमरा बहुत अच्छे से सजाया गया था। आर्यन जब कमरे में आए तो उनके अंदर एक झिझक थी, शायद वह अपने अंदर की उस कमी को लेकर परेशान थे। पर मैं एक मैच्योर और औरत भी थी, इसलिए मैंने ही पहल की और उनका हाथ पकड़कर उन्हें यकीन दिलाया कि यह बात कभी भी हमारे कमरे से बाहर नहीं जाएगी। और ना ही मैं आपको इस बात के लिए कभी कुछ कहूँगी। मेरे इतना कुछ कहने और समझाने के बाद आर्यन का चेहरा खिल उठा। उन्होंने मेरा हाथ चूमते हुए मेरे हाथों में तोहफा के रूप में अंगूठी पहनाई और कहने लगे कि तुम्हें देखकर लगता है कि अब मेरी ज़िंदगी में मुझे सब कुछ मिल गया है। मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा था कि मैं अपनी ज़िंदगी में अब बहुत खुश हूँ, मगर मुझे क्या पता था कि आने वाला वक्त मेरे लिए मेरी ज़िंदगी का आजमाइश साबित होगा। मेरे दिल में भी बच्चे की तमन्ना थी, पर मुझे यह बात बहुत अच्छी तरीके से पता थी कि मेरा पति मुझे औलाद नहीं दे सकता, इसलिए मैंने औलाद की ख्वाहिश को अंदर ही अंदर मार दिया और आर्यन को यकीन दिलाया कि मैंने आपसे कभी बच्चे की ख्वाहिश नहीं रखूंगी। मेरी शादी दो से तीन महीने गुजर चुके थे, पर मुझे कुछ दिनों से मुझे कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। एक दिन हम सब खाने की टेबल पर बैठे हुए थे, तभी अचानक मुझे चक्कर आ गया और मैं गिरते गिरते बची। मेरी हालत देखकर आर्यन मुझे डॉक्टर के पास लेकर चले गए। डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया और चेकअप करने के बाद डॉक्टर ने जो बात बताई उसे सुनकर तो हम दोनों पति पत्नी सन्न रह गए। डॉक्टर ने बहुत खुश होकर यह खबर सुनाई थी।
पर यह खबर सुनते ही हम दोनों के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई और आर्यन बहुत ही अजीब नज़रों से एक दूसरे को देख रहे थे, क्योंकि मुझे और आर्यन को यह बात बहुत अच्छे तरीके से पता थी कि आर्यन कभी बाप नहीं बन सकते। फिर यह बच्चा किसका? मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर क्या हो रहा है। हम दोनों घर पहुँचे तो मेरे ससुर जी हमारे इंतज़ार में बाहर बैठे हुए थे। हम दोनों को घर आता हुआ देख फिक्र फिक्रमंदी से पूछने लगे, अब बहू की तबीयत कैसी है? डॉक्टर ने क्या कहा? आर्यन के गुस्से का पारा हाई था। उन्होंने गुस्से में कहा कि आपकी बहू प्रेग्नेंट है, जबकि यह बात मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ कि यह बच्चा मेरा नहीं है। मैंने रोते हुए आर्यन से कहा, मैं नहीं जानती कि यह बच्चा मेरे पेट में कैसे आया, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानती हूँ कि आपके सिवा मेरे ज़िंदगी में कोई नहीं है। आर्यन ने गुस्से में कहा, तुम तो चुप रहो। आज मुझे समझ में आ रहा कि आखिर तुम्हारी शादी क्यों नहीं हो रही थी। तुमने मुझसे शादी इसलिए की क्योंकि तुम्हें अच्छी तरीके से पता था कि मैं कभी बाप नहीं बन सकता, इसलिए मैं तुम्हारे हर जुर्म को बर्दाश्त करता रहूँगा। लेकिन तुम गलत थी, क्योंकि मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ कि किसी और के बच्चे को अपना नाम दूँ। इसलिए बेहतर यही होगा कि तुम अभी और इसी वक्त अपना सामान उठाओ और यहाँ से चली जाओ। आर्यन ने गुस्से में मेरा हाथ पकड़ा और आधी रात को मुझे बाहर निकाल दिया। मैं रोते बिलखते अपने घर वापस आ गई। मेरा और आर्यन का रिश्ता जहाँ से शुरू हुआ था शायद वहीं ख़त्म होने वाला था। यह सब सोचते सोचते मेरी तबीयत बिगड़ रही थी, पर मुझे अभी भी आर्यन की परवाह थी क्योंकि मैं उनसे बहुत प्यार करती थी। मैं सारी रात रोती रही और रोते रोते न जाने कब मेरी आँख लग गई, मुझे पता नहीं चला। वह सोचने विचारने के बाद मेरे दिमाग में यह बात आई, कहीं मेरे ससुर ने तो मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया, क्योंकि शादी के बाद मेरी ज़िंदगी में आर्यन के अलावा अगर कोई मर्द था तो वह मेरे ससुर जी थे। पूरे दिन वह मेरे साथ रहते थे। आर्यन तो ऑफिस से घर आने में कभी कभी रात के बारह भी बज जाते थे। रात का खाना खाने के बाद मैं अपने कमरे में जाकर सो जाती थी तो मेरे ससुर जी कहीं मेरे साथ यह सब सोचते ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। उनका मेरे ऊपर प्यार जताना और हद से ज़्यादा ख्याल रखना आज मुझे खटक रहा था। इसी सोच विचार के साथ किसी तरह मैंने एक हफ्ता गुजार दिया और हर गुजरने दिन मैं भगवान से बस यही दुआ करती थी कि भगवान मुझे बेकसूर साबित कर दो और मैं अपने पति के साथ दोबारा अपनी ज़िंदगी शुरू कर सकूँ। एक हफ्ते के बाद मेरी ननद मेरी पति आर्यन के साथ मुझे लेने के लिए मेरे घर आई। आर्यन को दरवाजे पर देखकर मैं हैरान रह गई। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर आर्यन मुझे लेने कैसे आ गए, लेकिन मेरे लिए बस इतना ही काफ़ी था कि मुझे दोबारा आर्यन की ज़िंदगी में शामिल होने का मौका मिल रहा है। मैं बिना कुछ पूछे उन दोनों के साथ गाड़ी में जाकर बैठ गई। घर पहुँची तो मैंने देखा घर को बहुत अच्छे तरीके से सजाया गया था और मेरे ससुर जी ने बहुत खुश मन से मेरा स्वागत किया। यह सब देखकर मैं हैरान थी कि आखिर यह सब क्या हो रहा है। मेरी सहेली ने बड़े प्यार से मुझे गले लगाया और मुझसे कहने लगी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मुझे बुआ बनने का मौका दिया। मैं हैरत से एक नज़र आर्यन पर डाली। आर्यन सिर झुकाए शर्मिंदगी से खड़े थे। मेरी सहेली यानी मेरी ननद सारा सच मुझे बताने लगी। उसने बताया कि पापा को तुम्हारे ऊपर विश्वास था कि तुम एक अच्छी लड़की हो, तुम अपन कभी भी कोई गलत काम नहीं कर सकती। यह सब जानने समझने के बाद भैया दोबारा उस लेडी डॉक्टर के पास गए जिसने पहले कभी उन्हें बताया था कि वह कभी बाप नहीं बन सकते। लेडी डॉक्टर भैया को देखते ही पहचान गई। जब भैया ने उन्हें बताया कि मेरी दूसरी पत्नी प्रेग्नेंट है तो लेडी डॉक्टर भैया को ऐसा सच बताया जिसे सुनकर उनके सर पर आसमान ही गिर पड़ा। उस लेडी डॉक्टर ने बताया, भैया के अंदर कोई कमी नहीं थी। उनकी पहली पत्नी ने भैया के साथ नहीं रहना चाहती थी, इसलिए वह ऐसी दवाइयाँ इस्तेमाल करती थी कि वह कभी प्रेग्नेंट ना हो और भाई पर नामर्द होने का झूठा इल्ज़ाम लगाकर इनसे छुटकारा पाना चाहती थी। इसलिए वह पैसे के दम पर डॉक्टर से भाई की झूठी रिपोर्ट बनवाई। भाई को लगे कि वह कभी बाप नहीं बन सकते। यह सब होने के बाद वह दिन रात भाई को नामर्द होने के ताने देने लगी। इसलिए तंग आकर भाई ने खुद ही उस औरत को तलाक दे दी। मेरी सहेली ने यह सब मुझे बताकर फिर से आर्यन की ज़िंदगी में मुझे आने का मौका दे दिया था, नहीं तो मैं इसी सोच में घुट घुट कर मर जाती कि आखिर यह बच्चा किसका है। मैं तो अपने ससुर पर ही शक करने लगी। आर्यन मुझसे अपने किए पर माफ़ी मांगने लगे, लेकिन मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं थी कोई, क्योंकि उनकी जगह कोई भी होता शायद ऐसा ही करता। मेरे ससुर ने मेरे मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे बहुत सारी दुआएँ दी, पर मैं दिल ही दिल में शर्मिंदगी महसूस कर रही थी कि कुछ लम्हों के लिए ही सही मैंने अपने ससुर के ऊपर शक किया। दोस्तों, हमारे रिश्ते बहुत नाजुक होते हैं जिन्हें बहुत प्यार से संभाल कर रखना पड़ता है। कभी कभी इंसान की मामूली सी गलती हमारे रिश्ते की, की तरह शीशे की तरह टूट कर बिखर जाते हैं। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.